हेलो स्टूडेंट्स, आज डिस्कस करेंगे इम्पोर्टेंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स पे, सांख्यिकी का महत्व। ये अर्थव्यवस्था में या हमारे दैनिक जीवन में या अन्य क्षेत्र में इसका क्या महत्व है, इसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। तो इसमें लिखिएगा, सांख्यिकी की सार्वभौमिक उपयोगिता है। Statistics has universal utility. वर्तमान युग सांख्यिकी का युग है, पूर्ण विराम। मानवीय क्रियाओं के प्रत्येक क्षेत्र में समंग उपयोगी सहयोग प्रदान करते हैं, पूर्ण विराम। इसके संबंध में कुछ विद्वानों में अपने मत दिए हैं। कॉक्सटन एवं काउडेन के शब्दों में डबल इन्वर्टेड कॉमा देके लिखिएगा, वर्तमान में मानवीय क्रियाओं का कोई भी ऐसा पहलू नहीं है जिसमें सांख्यिकी विधियां किसी न किसी रूप में उपयोगी ना हो। पूर्ण विराम डबल इन्वर्टेड कॉमा से बंद कर दीजिएगा। इसके आगे लिखिएगा पैराग्राफ चेंज करके, अध्ययन के प्रत्येक क्षेत्र में सांख्यिकी की भूमिका है, चाहे अर्थशास्त्र हो, कॉमा समाजशास्त्र हो, कॉमा कृषि शास्त्र हो या चिकित्सा शास्त्र हो, कॉमा भौतिक शास्त्र हो या भूगर्भ शास्त्र हो। प्रत्येक विषय का उच्च ज्ञान प्राप्त करने के लिए सांख्यिकी रीतियों की जानकारी आवश्यक है। इसमें समझ लीजिए, जैसे कि कॉस्टन एवं काउडेन के परिभाषा से यह स्पष्ट होता है कि मानवीय वो ऐसा कोई भी कार्य जो मानव द्वारा किया जाता है उसके हर पहलू में सांख्यिकी किसी न किसी रूप में विद्यमान होती है या किसी न किसी रूप में उसकी विधियां प्रयोग किया जाता है। इसके संबंध में टिपेट ने डेफिनेशन दिए हैं, उसको लिखिएगा। टिपेट के अनुसार डबल इन्वर्टेड कॉमा देके लिखिएगा, सांख्यिकी प्रत्येक व्यक्ति को प्रभावित करती है और जीवन के अनेक बिंदुओं को स्पर्श करती है। पूर्ण विराम डबल इन्वर्टेड कॉमा देके बंद कर दीजिएगा। टिपेट के परिभाषा के अनुसार यह स्पष्ट होता है कि प्रत्येक व्यक्ति को ये सांख्यिकी किसी न किसी रूप से उसके कार्य में या उसके अन्य किसी बिंदुओं पे प्रभावित करता है। अब आगे है कि सांख्यिकी का महत्व को क्लासिफाई किया गया है। तो सांख्यिकी के महत्व को दो भागों में बांटा गया है। पहला, अर्थशास्त्र में महत्व, इन इकोनॉमिक्स। दूसरा, अन्य क्षेत्रों में महत्व, इन अदर एरियाज। तो सांख्यिकी के महत्व को दो भागों में बांटा गया है। पहला अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, ये अर्थशास्त्र में महत्व, और दूसरा अन्य क्षेत्रों में महत्व। तो आज हम लोग डिस्कस किए कि इम्पोर्टेंस ऑफ एस्थेटिक्स का किसी भी मानवीय क्रियाओं में किस तरह से भूमिका निभाती है, या किस तरह से, या किस सिचुएशन में, या किन कार्यों में, या मानव के उन समस्त कार्यों में कैसे सांख्यिकी विद्यमान या सांख्यिकी के विधियां किस तरह से मौजूद होती है। तो हम लोग अपने इस वर्तमान युग में हमारे मानवीय के समस्त क्रियाओं में कहीं ना कहीं सांख्यिकी के विधियों का प्रयोग करते हुए उन सभी मानवीय क्रियाओं को उद्देश्यपूर्ण बनाते हैं। अर्थात मनुष्य के उन सभी क्रियाओं के उद्देश्य को पूर्ति करने में सांख्यिकी, सांख्यिकी की विधियां मदद करती है।
तो आज हम लोग डिस्कस किए इम्पोर्टेंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स। इसमें दो विद्वान ने भी अपने विचार दिए, अपने परिभाषा दिए, कॉस्टन एवं काउडेन और टिपेट। अगले वीडियो में हम लोग सांख्यिकी के महत्व के क्लासिफाई दो भागों में किया गया है, उस पर डिस्कस करेंगे। अर्थशास्त्र में महत्व क्या है और अन्य क्षेत्रों में इसका क्या महत्व है, तो इस पे हम लोग इंडिविजुअल अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज के वीडियो में इतना ही डिस्कस करेंगे। Thank you.